हाई दोस्तों आइटिक मैं आप सभी लोगों का स्वागत है आज का ये वीडियो काफी मज़ेदार होने वाला है इसलिए इस वीडियो को एंड डग देखीगा क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको दो ऐसी कमाल को और इंट्रेस्टिंग आप के बारे मताने वाला हूँ जिस और उसी एप की मदद से आप सिर्फ एक फोटो ही कैप्चर करेंगे और आपके चेहरे का एक पूरा का पूरा 3D मॉडल भी रैडी हो जाएगा साथ साथ में साथ साथ में जो दूसरी एप है ना वो काफी कमाल किये क्योंकि उस एप की मदद से आप अपने घर में रहे असपास पड़ा हुआ है उनका भी आप एक 3D मॉडल बना सकते हैं और यह वीडियो लोगों के लिए काफी यूसफल होगा जो 3D मॉडलिंग सीखते हैं क्योंकि अगर किसी भी चीज़ का 3D मॉडल बनाना होता है तो उसमें काफी ज्यादा महनत लगती है बट यहाँ पर एक छोटी सी एप का यूज़ करकर आप किसी भी चीज़ का 3D मॉडल बना सकते हैं और उसके बाद उसे थोड़ा मॉडिफाई कर सकते हैं कोने वगेरा सीधे कर सकते हैं इसके बाद आप उस चीज़ का एक प्रॉपर 3D मॉडल रेडी कर सकते हैं तो भाई रेडी हो जाओ अपने Android स्मार्टपोन से 3D model बनाने के लिए आप चाहें अपना बना लो या फिर किसी होर चीछ का या फिर अपने पूरे गर को scan कर लो हो जाएगा ठीक है तो चलिए यापने मैं आपका time pass नहीं करता हूँ फड़ा पर साम इस वीडियो को start करते हैं मिरा अरफान और आप देखना है टेक सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ पर एक बात बता दूँ कि यह जो 3D scanning का funda है ना यह पूरा का पूरा AR core पर ही बेज है यानि कि अगर आपके smartphone में AR core का support ही नहीं है तो simple है आप किसी भी चीछ को scan नहीं कर पाएंगे तो यह बात समझ लीजे ठीक है तो आपके smartphone में AR core का support होना भी अचीज जरूरी है अगर AR core का support नहीं है तो एक Google की AR core app है उसे install कर लो उसके बाद आप इन दोनों app को try करना अगर काम कर गई तो अच्छी बात है नहीं की तो फिर कुछ और जुगाड करेंगे और आपके smartphone की वैटरी भी थोड़ी सी ज्यादा drain होगी तो इसका आपको ध्यान रखना है तो यहां पर मैंने मेरे घर का एक बड़ा hall है उसे भी scan किया ता और मेरी जो office है इससे भी मैंने scan किया हलाके मैंने फटाफट से scan किया मुलब time waste ने किया मुलब फटाफट मैं घूम लिया और फटाफट scan करने की कोशिस की आपको दिखाने के लिए इस वज़े से इसकी quality कुछ इस तरह की आई हुई है बट अगर मैं धीरे धीरे आराम से step बार step scan करता है मेरा room जो है वो काफी अच्छे से और proper scan होता एक बात का ध्यान रखना के जिस room को अगर आप scan करने उस room में कहीं पर भी काच या फिर आई ना बोलते न mirror वो नहीं होना चाहिए अगर वो होगा तो उसका reflection अलगी तरह से एक camera capture करेगा जिससे जो quality वो proper नहीं आईगी तो इसका आपको खास ध्यान रखना है अगर mirror याने की काच अगर घर में लगा हुआ है तो आप उस पर कपड़ा ढग दे उसके बाद scan करें scan करने के बाद simple है आप इस file को share भी कर सकते हैं और तो और जिन software के अंदर 3D modeling होती है जो room है मलब उसे scan करना चाहते तो simple है आपको 2CM पर click करना है अगर थोड़ा सा बड़ा room है तो simple है 4CM पर click करना है और अगर आप फटा-फट scan करना चाहते हैं तो 8CM पर भी click कर सकते हैं और जैसे आप scan वाले button पर click करेंगे तो आपके smartphone का back camera जो वो open हो जाएगा इसके बाद simple है बस आपको कुछ इस तरह से पूरे room को scan कर लेना है यह तोड़ा मैं fast कर रहा हूँ बट आपको धीरे-धीरे scan करना है इसके बाद अगर मैं बात करूँ यहाँ पर face scan के बारे में यानि कि अगर आप अपने चैरे का एक 3D model बनाना चाहते हैं तो simple आप scan वाले button पर click करें click करने के बाद नीचे की तरप आपको एक option देखने को मिल जाएगा face scan तो simple आप इस पर click करके scan वाले button पर click करें click करते हैं आपके smartphone का जो front camera वो open हो जाएगा इस तरह से इसके बाद बस simple है आपको अपना face जो है वो capture करना है और capture करते बूम यहाँ पर आपका 3D model ready हो गया अब आप कहेंगे नहीं यार यह तो image crop होगे नहीं नहीं भाई इसे आप ऐसे घुमाओ तेखो यह पूरा का पूरा से मेरा 3D face बना दिया है मस्त लगना यार अब बार यहाथ यह second app की और इस app की मदद से आप किसे भी छोटी या फिर बड़ी चीज़ का 3D model बना सकते हैं इस app की सबसे कमाल की बाद मुझे लगी कि यह app जो ना वो frame by frame image capture करती है और एक proper 3D model बना कर देती है बट यहाँ पर एक बात का ध्यान रखना है कि आप जिस भी चीज़ का 3D model बनाना चाहते हैं उसे आपको एक ऐसे प्लेटफॉम पर रखना होगा जिस प्लेटफॉम को यह app scan करेगी तो simple है यहाँ पर आपके पास कुछ इस तरह की image होनी चाहिए तो आपको एक जहरोक्स निकलवानी पड़ेगी तो यह कैसे निकालना है मैं आपको बता देता हूं तो सोच यह कि एक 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 फॉर साइस का पेपर है तो यहाँ पर मैं चोटी सी चीज रख सकता हूं जैसे कि अगर मैं बात करूं माचिस की डबबी माचिस की डबबी बोलते ना तो म सकता हो या फिर कोई पैंसिल रख सकता हूं चोटी चाहोटी चीज में रख सकता हूं बटर कोई मुझे बड़ी चीज रखनी है जैसे कि मुझे मैं एक तो यह तो यह मैं मेरा पर तो अब यह चैन कर सकता हूं तो कहने का मलब मेरा यह है कि इस app का use करकर आप चोटी से चोटी से लेकर बड़ी से बड़ी चीज़ को scan कर सकते हैं बट scan करने के लिए जो भी चीज़ आप scan करेंगे उसे आपको इस marker के उपर रखना पड़ेगा अब मैं आपको बता देता हूँ कि आप marker कहा से डाउनलोड कर सकते हैं तो simple आपको इस तीन डॉट पर क्लिक करना है, get mat पर क्लिक करना है और यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे इसके बाद आप इसे print करवा सकते हैं या फिर डाउनलोड भी कर सकते हैं और इसके बाद आप इसके एक जैरोक्स निकलवा सकते हैं फिर यह आप काम करेगी, तो चलिए अब मैं आपको बता दा हूँ कि अगर आपने marker डाउनलोड कर लिया एक जैरोक्स भी निकाली, अब यह आप कैसे काम करेगी तो मैं आपको बता दू कि इस अप के अंदर ही आपको सारा सैटप दिखाया जाएगा कि कैसे आपको इस अप को यूज करना है, तो सिंपल आप इस तिन डॉट पर क्लिक करें क्लिक करने के बाद चौथे नंबर का आपको यहाँ पर ओप्सन दिखाई देगा टुटोरियल एंड टिप्स के नाम से, सिंपल आप यहाँ पर क्लिक करें, क्लिक करने के बाद आपको यह बताएगा कि पहले आपको एक जैरोक्स निकलवानी है, इसके बाद किस तरह की जैरोक्स होनी चाहिए इसके बाद आप देख सकते हैं चोटी चीज़ है, तो छोटा पेपर यूज करें और बड़ी है, या फिर एकदम बड़ी सी चीज़ है तो यहाँ पर आप एक पेपर और ले सकते हैं और उसे साइट में रख सकते हैं, उसके पीछे की दरब रख सकते हैं और उसके बाद आप उसे स्कैन करें, कैसे स्कैन करना है आप देख लो, कुछ इस तरह से यहाँ पर इसे स्कैन करना है और scan करने के बाद यहाँ पर मैं आपको एक model दिखा देता हूँ जैसे के मैंने इस माचिस की डिबी को scan किया था और आप देख सकते हैं मैंने इसका पूरा का पूरा 3D model बना दिया है और यह कावे अच्छा भी लग रहा है तो यहाँ पर मैं हाँ यह वाला mobile वाला भी बहुत सही है बट थोड़ा गडबड हो गई है क्योंकि मेरा हाथ थोड़ा सा हिल गया था तो यहां पर आप देख सकते हैं मैंने Samsung के यह पता नहीं कौन सा model है Samsung का बट इससे भी मैंने जो है वो scan कर लिया था तो कुछ इस तरह से आप इस एप की मदद से किसी भी चीज़ का 3D model ब यहां इन दोनों आप की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रॉप्शन मिल जाएगी वहां से आप इस एप को इंस्ट्रॉल कर सकते हैं तब तक लिए अपने ध्यान रखना दोस्तों टेक केर बार